Hello everyone, कैसे हो आप सब और आज हम देखने वाले हैं Blood Hereditary Disease के बारे में उससे मेले हम ये देखेंगे कि Blood Hereditary Disease कैसा होता है यानि कि Heredity आपको बता है कि Parents से Offspring तक जाने को Heredity के थे ठीके, Parents से Offspring यानि कि Parents से Offspring की तरप जाता है उससे हम Heredity के थे लेकिन यहाँ पर character जाते हैं, तो Chris Cross inheritance का मुतलब क्या है, यह class 12 student के वास्ते है, उन student के वास्ते बहुत जरूरी है, जो CET कर रहे है, या lead की preparation कर रहे है, ठीक है, उसमें यह question आ सकता, पहली बार में तो यह बात पता हुई चाहिए, Chris Cross inheritance में क्या होता है, तो इसकी ने की बहुत ही simple definition है, Chris Cross inheritance की, की character are transfer from grandparent to their grandson is known as Chris Cross inheritance, और the disease are transfer is known as Chris Cross inheritance, यादि के इसमें disease भी transfer होता है, जनरली disease transfer जो होता है, वो disease किसके ओपर transfer होता है, तो उसके grandparent से यादि के दादा जी से वोते गया या शे अगर डादा जी है, तो उसके दाजाजी से उसका जो पोता है उसके अंदर ये डिसीज ट्रांस्पर हो रहा है उसके ग्रैंड पैरेंट से उसके ग्रैंड संतर ग्रैंड पैरेंट से ग्रैंड संतर ये डिसीज ट्रांस्पर हो रहा है जीपी, जीएस, इसका शौट पॉर्म उदर हमें याब रखना है, क्रिसक्रोस इनीरिटर्स का, जीपी, जीएस. जनरल पोलिस, जनरल साइंस, अगर उसकी ट्रिक हमें याब रखना है, जीपी, जीएस, क्रिस-क्रोस इन हैं इसका एक्जम्पल है हिए्षामपल है बलॉड इसे नाम आपको नाम आपने सुलें जहां पर पेशंट को बलॉड कलॉड होता है नहीं है कि ळुणर है यानि कि क्या क्यों बलड क्लॉट नहीं होता है यानि अगर उसे जखम होगे तो वहां पर उसके खपली जड़ी नहीं आती है जैसा कि हमें पता है कि नॉर्मन जख्ममेद बाद kuch एक दो दिन बाद कफ़ली आती है वो परसन को खपली नहीं आती है और वो परसन का वैसा ही जख्म रहता है और वहाँ पर फिर मक्या हं दो आख है कि यह करते गूते है या नहीं कि यह क्या हो रहा है यह एक टाइप का disease है यह टाइप की बिमारी है के लिए तो यह बिमारी कहां पर हो रहे है यह बिमारी ट्रांसपर भी होती है यह बिमारी जन्रली हीमोफीलिया ब्लड डिसिस में हो रही है पॉस करें को तो ठीक है तो हम देख रहे हैं हीmophilia blood disease mamophilia क्या रहता है it is a hereditary blood disease in which blood falls to clot or very slowly देखिए यहां पर क्या हो रहा है blood falls to clot यानि के वो घट रहा नहीं है जम्रा नहीं अगर body की स्पीन है इसका हात यहां पर इंचरी हो रही है तो यहां पर blood गड़रा नहीं है जब रहा है यहां से ब्लड सिर्फ लोग हो रहा है तो यहां पर क्या हो रहा है ब्लड की प्लॉटिंग नहीं हो रही है इसका मतलब क्या है ब्लड जनरल यहां पर अगर कोई infection हो रहा है। तो यह infection जो हो रहा है, वहां से क्या हो रहा है ? फून , जा रहा है यह जो ब्लड बेह रहा है। तो जनरल यहां बोलेंगे it is a hereditary blood disease in which blood falls to clot or very slowly, very slowly, deficiency are occurs in it, यानि के deficiency है, यानि के हमोफिलिया डिसीज में एक deficiency है, यानि के यहां पर क्या हो रहा है, हम एक्जाम्पल ये थू देखेंगे, उसे पहले मैं आपको बता दू कि it is a bleeders diseases, bleeders diseases का मतलब क्या होता है, bleeders diseases यानि के जहां पर खून बहता है, या अपना जो रपत रहता है, वो कैसा होता है, सिर्फ बह रहा होता है, जहां पर रुपता नहीं है, ठीक है, तो जन्रेलिस का एक्जाम्पल देखेंगे, अगर सपोस्ट पैरेंट्स हीमोफिलिक मेल है जो नॉर्मल है, तो देंगे हमोफिलिक नॉर्मल, हमोफिलिक मेल इस रॉस्ट विदी नॉर्मल फिमेल, तो आपको ग्रमित्स वालों बिन, हमोफिलिक है, यानि के यहां दीखें के रॉस्टिव है, याद रहिखें नहीं हो रहा है जो चीज एकस्प्रेस में होती है वो क्या होता है आगे जाके आपको पता है वह एक आदाद डिसीज क्या करता है पैदा करता है तो यहां पर हीमोफिलिक मेले यहां पर गिल Krista यहां पर होरा है यहां पर क्यांता है यहां पर अने है ने कापिटल का, यहां पर करुपिह आपको इंडर बात करें हो जो हुँआ रहे है है जनरल यह पंसे देखन नीचे की तरफ आ गे अब इनका क्रॉस ह 6 और यह एक्स ओने की वज़े से ऑगे आएं अरो उसके बात क्येंट in tál है 58 है आ यह और यहन इसका यहाँ पर 15 जेनरेशन रिकल पुछा है अब इसके बाद इस तरीके से हम आपको समझ में आता है कि XHX small X, capital X, capital Y तो इस तरीके से ये पूरा Chris cross female return से आगे के lecture में हम देखेंगी कि किस तरीके से ये crossing होता है अकर suppose यह female या male किस तरीके से अपनी grandson में यानि कि F1 generation के बाद जो F2 generation तयार होगी वहाँ पे किस तरीके से यह offspring changes होगे या इनमें कोई disease आएगा, ओके? अब तक के लिए थाएंगे